सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल मैनी क्रियेटिव आडियास को और बेल आइकन को दवाईए लेटेस्ट क्रियेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हेलो दोस्तों मेरा नाम है सौनू और आप देख रहे हैं हमारे चैनल मैनी क्रियेटिव आडियास दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस बॉसिंग मसीन को अंदर से खोल के अच्छे से साफ करेंगे तो जानने के लिए मेरी इस वीडियो को सुरू सिलाज तक पूरा देखते रहिए और अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंदा है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक से जरू करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों हमको इसकी जाली अठानी और इसके बाद यह अठाना है तो हम जाली अठा लेते हैं पेचकस की मदद से हम इसे खोल लेते हैं देखिए बड़ी आसानी से बहार ने कली आई और आप देख सकते हैं इसमें कितना कचरा भरा हुआ है इसे आपको अच्छे से साफ करना है उसके बाद दोस्तों आपको इस बॉसिंग मसीन का पलसेटर खोलना है तो उसको खोलने के लिए इसके उपर एक धकन लगा है जिसे आपको पेचकस की मदद से अठाना है तो दे कि आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें भी कितना कचरा भरा हुआ है देखिए दोस्तों मैंने यह पेच भाने काल लिया है और आप देख सकते हैं इस पर कितना कचरा लगा हुआ है मेरी हाथ भी पूरे काले होगा कचरे से इस पर कुछ कीचड सी जम गहीन पूरी वंस मासिन में हम इसे आज अच्छे से खोला के पूरी तरीके से साफ करेंगे तो हम इस वंस मासिन के पलसेटर को नकालते हैं विसे निकालने के लिए आपको इसे बीच में से पकड़के खीशना हुआ बाहर की तरफ तब यह निकले आएगा तो देखिए यह निकल आया है और आप देख सकते हैं इसके पीछे भी कितना कच्रा जमा हुआ है कीचर सी जम गई यह पूरे पे और आप वसिंग मसीन में नीचे भी देख सकते हैं यह देकिए यह इसका बारसल है इसको हम बात में अच्छे साफ करकर लगाएंगे और देखिए यहां पर कपड़ों के धावे भी हैं कच्रा है पूरा जम चुका है यहां पर इसी से दोस्तों आपकी बहुत से मसीन खराब हो जाती है जब जिए आपकी मॉटर में फस जाता है तो इससे मॉटर जाम होके फुक जाती है और इसको देखिए हमने खोल लिया है साइड से वैसे दोस्तों यहां आप उपर सरकाक के निकाल सकते थे लेकिन यह साइड से भी निकालाता है इसी वैसे हमने इसे पहले ही निकाल दिया है अब दोस्तों हम इसके यह साइड में यह दोनर लगे है इसे भी हम खोलेंगे तो इसे खोलने के लिए हमको यह इसके उपर कावर है इसको पूरे को अठाना होगा तो देखिए इसमें एक पेज यहां पर है हमको इसे खोलना है फिर उसके बाद एक पेज यहाँ पर है और एक पेज यहाँ पर लगा हुगा है दोस्तों उसके बाद हमको यहाँ इसका पैनल नकालना है तो इसमें यह सारे स्क्रू है जो हमने खोल ली है पहले ही अब मैं दोस्तों इसका बैक पैनल नकाल देता हूं देखिए दोस्तों मैंने इसका बैक पैनल नकाल दिया है अब आप देख सकते हैं कि इसमें देखिए यह ड्रेन के लिए इसमें प्लास्टिक का वायर लगा है जब आप ड्रेन वाला वटन इसमें गुमाते हैं तब इससे रस्ती उपर हो जाती है और आपको ड्रेन खुल जाता है और सारा पानी निकल जाता है हाद तो हमने मेसे निकाल दी है रस्ती अब आपको यह यह जो बगल मैं ड्राइर के लिए यह मोटर में यह ब्रेक लगा रहता न् legen था इसे भी आपको हटाना है तो हम सबसे पहले इन दोनों पेज को खोल लेते हैं मैंने दोस्तों देखिए ड्रिन वाला बायर पहले ही निकाल दिया था उसके बाद मैंने ड्रायर के ब्रेक वाला बायर भी निकाल दिया है और मैंने यह दोनों पेज भी खोल दिये हैं आप जी यह उपर फाला स्ट्रेแล उख्राट का लागा है इससे हम निकाल देते हूं और तो अब इसके बाद आपको क्या करना है देखिंगे यह जो ड्रायर का धक्कन है इसके उपर से आपको यह स्प्रिंग हटा जेना है और ड्रायर के बेख वाला भायर भी निकाल देना है और यहां dryer का नकाल कर भी आपको ऻटा देना है अब आपको इसके वारे निकालने और यहें इस्मिस भूलना है तो यह utwares pagan को यहे savez वी मैंने निकाल दिया अब मैं इसा बेएर को खोल लेता हूं नीचे से और इसे भी फिर हम निकाल देंगे तो यह जो बायर है से सबसे पहले हमको इस पनी में से खटाना है तो मैंने बायर पनी से बाहर निकाल लिए और इसमें देख सकते हैं आप यह तीन इसमें प्लक लगे हुए हैं यसे भी आपको निकाल लेना है तीनों को इन तीनों प्लक को दोस्तों है बीच में से दवाने पर फीच में आएंगा आएंगे आसानी से यह हैं यह इस में वाइड पिंक और ब्लेक कलर के है आपकी में कोई भी कलर हो सकता है आप देख लीजिए और फिर उसके बाद हमको यह वाला बायर भी खोलना है फिर इसको मैं पूरे को अलग निकाल के रख दूँगा यह मैंने समय से निकाल दिये हैं मैं इसको भी यहां से खोल के इसको पूरे को निकाल के रख दूँगा तो मैंने दोस्तों यह पोटा दिया है हमको दोस्तों यह वाला खोलना है इसका कवर तो इसको खोलने के लिए यहाँ पर यह पेज लगे हुए है सारे पेज आपको खोलने है दो पेज दोस्तों इसके इस तरफ नीचे भी लगे हुए है और दो पेज उस तरफ नीचे की तरफ लगे हुए है आपको यह भी खोल लेने है तो दोस्तों मैंने सारे पेज खोल दिये है अब मैं इसको हटाता हूँ इससे हटाने के लिए दोस्तों आप दीरे दीरे ही इसको बाहर नकाल लिएगा नहीं तो इसमें जो प्लास्टिक के लॉक लगे रहते हैं वहें टूट जाएंगे तो आप इसे दीरे दीरे अच्छे से बाहर नकाल लीजिएगा मैंने यह निकाल लिया है और हम इसे साइड से रख देता हूँ अब देखिए दोस्तों यह जो साइड में लगे हूँ है इसको नकालने के लिए आपको यह दौन लुप पेश खोलने है और फिर आपको इसे उपर की तरफ खीच के नकाल लेना है तो देखिए मैंने पेश खोल दिये अब मैंने इसे उपर खीचा देखिए इसमें कितना कच्रा भरा हुआ है उदर वाले को भी दोस्तों हम खीच के बहान निकाल लेते हैं यह बड़ी आसानी से बहान निकले आते हैं और आप देख सकते हैं इसमें भी कितना कच्रा भरा हुआ है अब दोस्तों आपको इस ड्रेन में एक रवड लगी रहती है उसे अठाना है अगर आप इसे नहीं अठाओ गए तो सारा कच्रा आपके इस पाइप में यहां पर जमा हो जाएगा तो ऐसे ना हो इसलिए हम इस ड्रेन में रवड लगी रहती है उसे हम निकाल देते हैं ताकि सारा कच्रा पाइप से बहा निकल जाए जब हम उसमें पानी डालेंगे तो अगर आप इसे नहीं निकालोगे तो सारा कच्रा यहां पर जमा हो जाएगा और आपका पाइप बंद हो सकता है देखिए दोस्तों मैंने इस वासिंग मसीन में सारी कीचर सी जमी हुई थी वह सभी मैंने साफ कर दिये पानी से अब मैं दोस्तों इसकी है साइड में लगे उगेते तो मैं इसे बापस लगा देता हूं सरका के दोस्तों यह बापस लग जाते हैं बड़ी आसानी से वो भी दोस्तों मैंने उपर से ही किसका के लगा दिया था अब मैं इसमें पेज लगा देता हूं और फिर मैं इसे अच्छे से कस दोंगा दोस्तों अब इसकी बीच में वो बारसला हुआ था मैंने उसको साफ करके उसमें ग्रीस लगा दिया है अब भी उसे अच्छे से साफ करके ग्रीस लगा दीजिएगा और सारे पेज को अच्छे से कस दीजिएगा अब हम इसमें बॉसिंग मसीन का पलस्टर लगाएंगे तो उसे लगाने के लिए हमको बस उपर से आराम से इसे रख देना है नीशे की तरफ और बस देखिए लग चुका है अब हम इसमें बीच में पेज कस देंगे आपको दोस्तों इस पेज को एकदम टाइट कस ना है और इस जाली को भी हम लगा देते हैं अब मैं इस पेज को पेज कस की मदद से कस देता हूं तो देखिए यहां लग चुका है अब दोस्तों हमको इसके उपर का कवर लगाना है देखिए मैंने इसके उपर का कवर भी लगा दिया है और मैंने सारे पेज इसके कस दी है अच्छे से अब दोस्तों मैं इस ड्रायर का इधर डखकन लगाँगा तो इसे लगाने के लिए आपको यह दोनों इसमें लगाने होंगे तो मैं इसे अभी फिक्स कर लेता हूं अच्छे से और फिर यहां पर आपको उपर की तरफ स्प्रिंग भी लगानी है और साइट से आपको इसमें ड्रायर वाली रस्टी लगानी है तो मैंने इसमें स्प्रिंग लगा दी है यह सारे पेज कस दी है और ड्रायर वाली रस्टी मैंने इसमें लगा दी है साइट से और यह वायर भी मैंने इसकी कस्दी है उपर कंट्रोल की मैंने सभी अच्छे से फिक्स कर दिया है बापिस जहां से मैंने खूला था सब बहीं की वें फिक्स कर दिया है अब आपको यह सारी वायर आपस में फिक्स करनी है, ब्लेक को ब्लेक से, वाइट को वाइट से और फिंक को पिंक से, अब हम इस जो ड्रेन में और अवर लगी हुई थी हम उसे भी वापस लगा देते हैं, और मैंने इस बायर के उपर पनी वापस लगा दिये ताकि यह गेली तो मॉटर बंद हो जाएगी, अब हम इसके पीछे का कवर लगा देते हैं, और अब दोस्तों, आपको भी इसके सभी पेज अच्छे से कसने हैं, इसमें जितने भी पेज लगे हुए हैं, सभी को अच्छे से कसना है, तो दोस्तों, हमारी बॉसिंग मसीन अच्छे से साफ हो चुकी है, अगर आप, दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएं, तो प्लीस मेरी वीडियो को लाइक से जरू करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद